ऑटोज की बात निकली है तो ऑफकोर्स रिप्लेसमेंट डिमांड तो जबरदस्त आने ही वाली है स्क्रैपेज पॉलिसी के साथ, बट डीलर्स के साथ साथ जो सेकेंड हैंड मार्केट है, फर्स्ट टाइम बायर्स के साथ साथ जो सेकेंड हैंड मार्केट है, उसमें भी हम देख रहे हैं एक बड़ा उछाल आया है। जरा समझते हैं इसके बारे में आशीष के साथ। आशीष बताइए एग्जैक्टली क्या चल रहा है, ऑफकोर्स किसको होगा इसका फायदा?
दीपांशु, स्टॉक बाद में बताऊँगा, पहले देखिए कि मार्केट में ग्रोथ काफी देखने को मिल रही है। प्री ओन्ड गाड़ियां, सेकंड हैंड गाड़ियां जो हैं, इनमें ग्रोथ काफी अच्छी है। इनफैक्ट नई गाड़ियों के मुकाबले अगर आप देखें तो बहुत ज्यादा है। नई गाड़ियां जो है एफ वाई ट्वेंटी सेवन तक केवल नौ परसेंट के सी ए जी आर से ग्रोथ करेंगी, इतनी गाड़ियां बिकेंगी। लेकिन अगर आप प्री ओन्ड या सेकेंड हैंड गाड़ियां देखें तो एफ वाई ट्वेंटी सेवन तक माना जा रहा है कि यहाँ पर आपको सोलह परसेंट सी ए जी आर की ग्रोथ देखने को मिल सकती है। यानी फिलहाल जो बाजार आपको इकतालीस लाख यूनिट का है वो एफ वाई ट्वेंटी सेवन में बयासी लाख यूनिट का होगा। दरअसल बहुत इंटरेस्टिंग रिपोर्ट आई है ओएलएक्स ऑटोज और इकरा की तरफ से, जहां पर माना जा रहा है कि ग्रोथ काफी बढ़िया देखने को मिलेगी। दरअसल इसके पीछे कारण ये कि एक तो नई गाड़ियां लगातार महंगी होती जा रही है, कीमतें बढ़ती जा रही हैं। अब वो जो स्टार्टिंग की रेंज थी अब धीरे धीरे खत्म हो जा रही है, तो अफोर्डेबल गाड़ियों की कमी है भारत में। साथ में अगर आप देखें तो डिलीवरी के लिए लंबा जो वेटिंग पीरियड है काफी टाइम से देखने को मिल रहा है वहां पर। अब एक और अच्छी बात ये होगी कि जो बीएच की नंबर प्लेट है इसके साथ जो इंटर स्टेट ट्रांसफर होता है उसमें भी आसानी देखने को मिल रही है, तो लोग जो है अब अच्छी तरीके से जो सेकेंड हैंड गाड़ियां है वो खरीद रहे हैं। जो यूवीज हैं, एसयूवीज हैं या एमयूवीज हैं, ये तो सेकंड हैंड में काफी ज्यादा पॉपुलर है, लेकिन पूरा जो बाजार डोमिनेंट है वो छोटी गाड़ियों के लिए है। जितनी भारत में सेकंड हैंड गाड़ियां बिकती हैं इनमें से अट्ठावन प्रतिशत छोटी गाड़ियां हैं, और ये जो कॉन्सेंट्रेशन है, जो मिक्स है, आगे जाकर बदलता हुआ नजर आएगा। जो एसयूवीज है इसकी भागीदारी आपको बढ़ती हुई नजर आएगी। इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है। अब स्टॉक की बात करें तो कार ट्रेड एक ऐसा स्टॉक है जो आपके रडार पर रहना चाहिए। सबसे पहली बात कि न्यू एज कंपनी है तो सभी के साथ इसकी भी पिटाई होगी। उच्चतम स्तर से स्टॉक चल रहा है अभी सत्तर परसेंट नीचे, लेकिन इनके पास जो ब्रांड्स है, जो प्रोडक्ट्स हैं वो काफी इंटरेस्टिंग है। इनफैक्ट आप देखिए कारवाले है, श्रीराम ऑटो मॉल है, कार ट्रेड एक्सचेंज है, ये सभी जो है जो प्री ओन्ड गाड़ियों है इनमें काफी बढ़िया काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको फोकस रखना चाहिए। अगर ग्रोथ एफ वाई ट्वेंटी सेवन तक अच्छी आती है, सोलह परसेंट सी ए जी आर की होगी, तो इस स्टॉक को भी फायदा देखने को मिलेगा।
ओके, तो कार ट्रेड को इसका डायरेक्ट फायदा आपको देखते हुए मिल सकता है। In fact second hand car market की बात करें तो ऑफकोर्स इनका एक बड़ा प्रेजेंस है इस स्पेस में, बट स्टॉक ने वैसी परफॉर्मेंस नहीं दिखाई है। इनफैक्ट कुणाल जी जैसा आशीष भी कह रहे थे, कार ट्रेड लिस्टिंग के बाद से बड़ा डिसअपॉइंटमेंट रहा है, सत्तर परसेंट डाउन है, तो लिस्टिंग के समय तो काफी एक्साइटमेंट था, अब वो चला गया है।
सत्तर परसेंट नीचे चल रहा है।
क्या फाइनली रिवाइवल आ सकता है? एंड मोर इंपॉर्टेंटली चार्ट्स पर सर एग्जैक्टली 500 का लेवल क्या होगा यहाँ पर?
जिस तरह का स्ट्रक्चर है इसमें कोई दो राय नहीं है कि बेहद कमजोर स्ट्रक्चर है और बहुत निराश किया इस स्टॉक ने। केवल एक सिल्वर लाइनिंग अगर इस चार्ट पर ढूंढें तो एक आपको सपोर्ट नजर आता है मौजूदा स्तरों के आसपास, और इन्हीं लेवल से आ, मार्च के महीने में हमने देखा था एक बाउंस आया था स्टॉक में, तो हो सकता है कि इन स्तरों पर फिर से आपको कुछ उछाल बनता हुआ दिख जाए, यानी कि कुछ रिकवरी अगर होनी है तो संभव है कि इन लेवल्स के आसपास से हो जाए। तो अगर अभी तक आप नहीं निकले हैं तो मेरी राय है कि थोड़ा वेट कर लें, उछाल बन सकता है जिसमें आप निकल जाएं, लेकिन तुरंत कोई बहुत बड़ा इसमें चेंज होगा, टर्न अराउंड होगा या बहुत बड़ा ये वैल्यू एडिशन करेगा, इसकी संभावना कम दिखती है। तो मेरी राय उछाल में निकल जाने की है और एक स्टॉप लॉस जरूर रखें और ये स्टॉप लॉस आपको 480 के आसपास रखना चाहिए। 480 के लेवल के नीचे अगर ये फ्रेश ब्रेकडाउन देता है तो स्टॉक में आपको सेकंड राउंड ऑफ सेलिंग भी देखने को मिल सकता है।
हम्म तो सेकेंड राउंड सेलिंग भी आ सकती है, कोई ऐसा बॉटम फिशिंग करने की जरूरत नहीं है। इनफैक्ट कुणाल जी की राय तो ये रहेगी उछाल में अगर आपकी अटकी हुई पोजीशन है कोई तो उसमें आप निकलने की कोशिश करें। कार ट्रेड फिलहाल ऑफकोर्स थोड़ा स्टॉक में आपको एक्शन जरूर बनते हुए दिख रहा है। एक्शन।